नमस्कार, आप देख रहे हैं DB Live. आइए नजर डालते हैं खेल जगत की खबरों पर। टीम इंडिया के कोच के चुनाव पर बोले महेंद्र सिंह धोनी, भारत के कोच को हिंदी आती हो या नहीं, देश का Culture पता होना चाहिए। कप्तानी का फैसला BCCI पर छोड़ा। भारत में गुलाबी गेंद से मुकाबले को तैयार कोलकाता का सुपर लीग। ईडन गार्डन्स भारत में पहले दिन रात्रि 4 दिवसीय मैच की करेगा मेजबानी। दर्शक मुफ्त में उठा सकेंगे मैच का आनंद। न्यूजीलैंड के पूर्व क्रिकेट खिलाड़ी ब्रैंडन मैक्लम ने आईसीसी की भ्रष्टाचार रोधी इकाई पर उठाए सवाल। कहा, फिक्सिंग मामले की जांच में बरती जा रही है लापरवाही। मैकुलम ने पूर्व न्यूजीलैंड खिलाड़ी क्रिस क्रेंस के खिलाफ फिक्सिंग के मामले में दी थी गवाही। सेरेना विलियम्स बनी दुनिया की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली खिलाड़ी। सेरेना ने मारिया शारापोवा को पछाड़ते हुए पिछले 12 महीनों में कमाए 29.9 मिलियन डॉलर। पिछले 11 सालों से सूची में शीर्ष पर थी रूसी टेनिस स्टार शारापोवा। पाकिस्तान के पूर्व तेज गेंदबाज आकिब जावेद ने ठुकराया बांग्लादेश क्रिकेट टीम के गेंदबाजी कोच का ऑफर। पाकिस्तान सुपर लीग की टीम लाहौर कलंदर के साथ पहले ही कॉन्ट्रैक्ट साइन कर चुके हैं आकिब। हीथ स्ट्रीक ने बांग्लादेश से हाल ही में खत्म किया है गेंदबाजी कोच का करार। ये तो ही खेल जगत की खबरें। देखते रहिए DB Live, क्योंकि यहाँ हैं खबरें लगातार।